Hello everyone, welcome to my channel. तो आज का हमारा टॉपिक है मॉडल्स। मॉडल्स वर्ब होते हैं जिन्हें मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब या फिर मॉडल वर्ब्स कहते हैं। तो इस वीडियो में मॉडल्स के टाइप्स और यूजेस को कवर करेंगे। तो जैसा कि मैंने कहा कि मॉडल वर्ब्स होते हैं, अब कौन से वर्ब होते हैं, क्योंकि english grammar में दो तरह के वर्ब होते हैं, पहला हेल्पिंग वर्ब और दूसरा मेन वर्ब। हेल्पिंग वर्ब जो कि is, am, are, do, does, was, were, have, has, had, will, तो ये सारे हेल्पिंग वर्ब हुए। इसे ऑक्सिलरी वर्ब भी कहते हैं। तो जब भी हम इन हेल्पिंग वर्ब्स को किसी सेंटेंस में यूज़ करते हैं तो हमें टेंस का पता चलता है कि कौन सा एक्शन प्रेजेंट में हो रहा है, पास्ट में हुआ या फ्यूचर में होने वाला है। तो बेसिकली हमें टाइम का पता चलता है। Main verbs, action done by subject are called main verbs, यानी कि जो काम सब्जेक्ट के द्वारा किया गया है वो मेन वर्ब है। फॉर एग्जाम्पल, वह दौड़ रहा है, ही इज रनिंग। वह पढ़ रहा है, ही इज स्टडिंग। तो इन दोनों सेंटेंस में रनिंग और स्टडिंग मेन वर्ब है और इज एक हेल्पिंग वर्ब है। तो ये दो तरह के वर्ब्स हुए, हेल्पिंग वर्ब्स और मेन वर्ब्स। अब मॉडल कौन से वर्ब की कैटेगरी में आते हैं और इसके यूजेज क्या हैं, तो चलिए सबसे पहले ये कौन सी कैटेगरी में आते हैं ये देखते हैं और फिर इसके यूजेज समझते हैं। तो मॉडल्स हमेशा हेल्पिंग वर्ब की कैटेगरी में आते हैं और ये मेन वर्ब की हेल्प करते हैं सेंटेंस की मूड को दिखाने में। For example, you can win the match, तुम मैच जीत सकते हो। तो इस सेंटेंस में can as a helping verb use किया गया है जो कि एक मॉडल है, जिसके यूज से हमें ये पता चल रहा है कि सब्जेक्ट में मैच जीतने की एबिलिटी है। तो यहाँ पे एबिलिटी शो कर रहा है। एक और एग्जाम्पल, अगर मैं कहूँ यू शुड लर्न इंग्लिश, तुम्हें इंग्लिश सीखनी चाहिए, तो यहाँ पे क्या सेंस बन के आ रहा है कि मैं किसी को एडवाइस दे रही हूँ कि तुम्हें इंग्लिश सीखनी चाहिए। तो शुड एक मॉडल है जिसे यूज करने से एडवाइस यानी सलाह देने का बोध हो रहा है। तो ये तो मैंने हेल्पिंग वर्ब्स और मॉडल के बारे में और उसके यूजेस बताए। वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और कुछ बेसिक मॉडल्स के बारे में सीखते हैं। तो सबसे पहले हमारे लिस्ट में कुछ मॉडल्स हैं जिसे हम एडवाइस लेने और देने के सेंस में यूज़ करते हैं, जैसे शुड, मस्ट और ऑट टू।
तो पहले शुड के यूजेस को देखते हैं। जैसे यू शुड हेल्प हिम, तुम्हें उसकी मदद करनी चाहिए। तो यहाँ पे हम किसी को एडवाइस दे रहे हैं, you should practice English every day until you become fluent. तुम्हें हर रोज़ प्रैक्टिस करनी चाहिए जब तक कि तुम्हारी इंग्लिश अच्छी नहीं हो जाती। You should eat healthy food, तुम्हें हेल्दी भोजन करना चाहिए। You should consult to the doctor, तुम्हें डॉक्टर से बातचीत करनी चाहिए। तो यहाँ पे हम किसी को एडवाइस दे रहे हैं कि आपको ये काम करना चाहिए। अब नेक्स्ट है मस्ट। मस्ट का यूज़ भी चाहिए के सेंस में ही करते हैं, बट जब हम किसी को स्ट्रॉन्गली सजेस्ट करते हैं कि आपको ये काम ज़रूर करना चाहिए, अवश्य करना चाहिए, यानी कि जब हम जोर दे के बोलते हैं कि आपको ये काम करना ही चाहिए, तब हम मस्ट का यूज़ करते हैं। जैसे आपको उससे ज़रूर बात करनी चाहिए, you must talk with her या हिम। मोहन को घर जाना ही चाहिए, मोहन मस्ट गो होम। तुम्हें इंग्लिश ज़रूर सीखनी चाहिए, you must learn English. Next है ऑट टू। ऑट टू का यूज़ भी हम एडवाइस देने के लिए करते हैं, बट इसे मोरल ऑब्लिगेशन के लिए यूज़ किया जाता है, यानी नैतिक कर्तव्य के लिए। जैसे हमें बड़ों का आदर करना चाहिए, we ought to respect our elders. हमें अपने देश की सेवा करनी चाहिए, we ought to serve our country. आपको सच बोलना चाहिए, you ought to speak the truth. तो शुड, मस्ट और ऑट टू, ये तीनों मॉडल्स एडवाइस देने के सेंस में यूज़ किया जाता है। लेकिन इसके डिफरेंस क्या है, जब हम शुड मॉडल वर्ब का यूज़ करते हैं तो हमारी एडवाइस अच्छी भी हो सकती है, बुरी भी हो सकती है। जब हम मस्ट का यूज़ करते हैं तो इसे अवश्य के सेंस में यूज़ करते हैं, यानी जोर दे के बोलते हैं कि आपको ये ज़रूर करना चाहिए। ऑट टू का यूज़ नैतिक कर्तव्यों के लिए किया जाता है। तो ये है डिफरेंस। नेक्स्ट है कैन. कैन का यूज़ भी हम नेक्स्ट है कैन. कैन का यूज़ हम एबिलिटी और कैपेसिटी बताने के लिए करते हैं कि वह यह काम कर सकता है। जैसे he can solve this problem, वह इस समस्या का हल कर सकता है, उसमें ये एबिलिटी है समस्या को सॉल्व करने की। वह अंग्रेजी बोल सकता है, ही कैन स्पीक इंग्लिश।
एबिलिटी की बात हो रही है। He can carry these tomatoes to the rickshaw. वह इन टमाटरों को रिक्शा तक ले जा सकता है, यानी कि वह समर्थ है इन टमाटरों को रिक्शा तक ले जाने में। कैपेसिटी की बात हो रही है। अब कैन का यूज़ परमिशन लेने और देने के सेंस में भी किया जाता है, जब हम अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ बात करते हैं, यानी कि इनफॉर्मल सिचुएशन में कैन का यूज़ करते हैं। जैसे कैन आई हेल्प यू, क्या मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ? तो यहाँ पे परमिशन लेने की बात हो रही है। यू कैन गो देयर, तुम वहाँ जा सकते हो। यहाँ पे परमिशन दी जा रही है कि तुम वहाँ जा सकते हो। यू कैन सिट हियर, तुम यहाँ बैठ सकते हो। यहाँ भी परमिशन दी जा रही है। She can wear my clothes, वह मेरे कपड़े पहन सकती है। तो यहाँ भी परमिशन दी जा रही है। तो कैन का यूज़ परमिशन लेने और देने के सेंस में किया जाता है इनफॉर्मल सिचुएशन में, यानी आप अपनी फैमिली या दोस्तों के साथ कैन का यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है मे। मे का यूज़ भी परमिशन लेने या देने के सेंस में किया जाता है, पोलाइट रिक्वेस्ट के लिए किया जाता है और पॉसिबिलिटी बताने के सेंस में भी किया जाता है। जैसे may I use your notebook, क्या मैं तुम्हारी कॉपी ले सकता हूँ? तो परमिशन लिया जा रहा है कि क्या मैं तुम्हारी कॉपी ले सकता हूँ। May I come in sir, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? ये भी एक परमिशन है, परमिशन मांगा जा रहा है। यू मे गो नाउ, अब आप जा सकते हो। तो परमिशन दिया जा रहा है कि अब आप जा सकते हो। तो मे का यूज़ भी परमिशन लेने और देने के सेंस में किया जाता है, लेकिन फॉर्मल सिचुएशन में, जैसे अपने एल्डर, टीचर या फिर अपने बॉस के साथ यूज़ किया जाता है। जब हम पोलाइट रिक्वेस्ट करते हैं तो भी मे का यूज़ किया जाता है। जैसे मे यू हेल्प मी, क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं? May you give me some money, क्या आप मुझे कुछ पैसे दे सकते हैं? तो यहाँ पे पोलाइट रिक्वेस्ट किया जा रहा है कि आप मेरी मदद कर सकते हैं। अब पॉसिबिलिटी के सेंस में मे का यूज़, यानी कि संभावना है। इट मे रेन टुडे, आज बारिश हो सकती है, मतलब ज़्यादातर संभावना है कि आज बारिश हो सकती है, वह सही हो सकता है। ही मे बी राइट, वह अपने पिता से मिलने घर जा सकता है। He may go home to meet his father. तो यहाँ पे पॉसिबिलिटी की बात हो रही है। इट मे रेन टुडे, आज बारिश हो सकती है, मतलब चांसेस है कि बारिश हो सकती है। वह सही हो सकता है। ही मे बी राइट, मतलब यहाँ हम ज़्यादातर श्योर हैं कि वह सही हो सकता है।
नेक्स्ट है माइट। माइट का यूज़ भी पॉसिबिलिटी बताने के लिए किया जाता है, लेकिन लेस पॉसिबिलिटी बताने के लिए, या फिर ना के बराबर पॉसिबिलिटी है तो, या फिर अनुमान के लिए, यानी जब हम गेस करते हैं तब माइट का यूज़ किया जाता है। जैसे इट माइट रेन टुडे, आज बारिश हो सकती है, मतलब यहाँ लेस पॉसिबिलिटी है, हो सकता है बारिश नहीं भी हो सकती है, तो बहुत ही कम चांस हो, उसके लिए माइट का यूज़ करेंगे। राजेश घर जा सकता है, राजेश माइट गो होम, यानी घर जाने की पॉसिबिलिटी कम है। सो मे का यूज़ कहाँ करेंगे? जहाँ पॉसिबिलिटी मोर देन 50% हो और माइट का यूज़ लेस देन 50% या ना के बराबर हो, तब माइट का यूज़ करेंगे। हमारा नेक्स्ट मॉडल वर्ब है कुड। जिस तरह से कैन का यूज़ प्रेजेंट में एबिलिटी या कैपेसिटी बताने के लिए किया जाता है, उसी तरह कुड का यूज पास्ट के एबिलिटी और कैपेसिटी बताने के लिए किया जाता है। जैसे he could win the match, वह मैच जीत सकता था, यानी कि वह समर्थ था मैच जीतने में। I could lift hundred K G when I was young, जब मैं जवान था तब मैं हंड्रेड के जी वजन उठा सकता था। दे कुड बीट यू, वे लोग तुम्हें पीट सकते थे। I could run fast when I was young, जब मैं जवान था बहुत तेज दौड़ सकता था। नेक्स्ट है वुड। वुड का use generally polite request, past habit, wish या डिज़ायर, इन सारे सेंस में वुड का यूज़ किया जाता है। जैसे आप मेरी मदद करेंगे, वुड यू हेल्प मी, या इस तरह से भी बोल सकते हैं जैसे would you please help me, so it sounds more polite. Would you drop me on the bus stop, क्या आप मुझे बस स्टॉप छोड़ देंगे, तो ये पोलाइट रिक्वेस्ट है। मैं रोज मंदिर जाता था, I would go to temple every day. जाता था यानी कि सब्जेक्ट की पास्ट में हैबिट थी। वह स्मोक करता था, ही वुड स्मोक, यानी पास्ट टाइम में उसकी स्मोक करने की आदत थी। विश, इच्छा होना, चाहना या ऑफर के सेंस में भी वुड का यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पे वुड के साथ लाइक का भी यूज़ किया जाता है, जैसे I would like to thank you, मैं आपको शुक्रिया कहना चाहता हूँ। I would like to have some coffee, मैं कॉफ़ी लेना चाहता हूँ। तो यहाँ पे विश की बात हो रही है, सब्जेक्ट की इच्छा है। I would like to say something, मैं कुछ कहना चाहता हूँ, तो ये भी सब्जेक्ट की इच्छा है, वो कुछ कहना चाहता है।
Would you come with me, क्या तुम मेरे साथ आओगे? तो ये एक ऑफर है। नेक्स्ट है यूज टू, करता था या जाया करता था। जनरली यूज टू का यूज़ पास्ट के हैबिचुअल परफॉर्मेंस के लिए किया जाता है, यानी कि सब्जेक्ट की पास्ट में कोई हैबिट थी जो वो डेली किया करता था। मैंने वुड मॉडल वर्ब में भी पास्ट की हैबिट के बारे में बात की थी, बट वो रेगुलर परफॉर्मेंस की बात नहीं थी, करता था यानी कभी-कभी, बट यूज टू के सेंस में रेगुलरिटी की बात होती है। तो ये है डिफरेंस दोनों में। अब कुछ एग्जाम्पल यूज टू का, जैसे वह फुटबॉल खेला करता था, he used to play football. मेरी दादी कहानी सुनाया करती थी, my grandmother used to narrate story. Sita यहाँ आया करती थी, Sita used to come here. वह पूरे दिन काम किया करता था, he used to work whole day. तो ये सारे सब्जेक्ट की पास्ट हैबिट थी जो कि अब नहीं है। नेक्स्ट है नीड टू, ज़रूरत है या आवश्यकता है। जैसे तुम्हें कड़ी मेहनत करने की ज़रूरत है, you need to work hard. तुम्हें इंग्लिश सीखने की ज़रूरत है, you need to learn English. उसे हेल्दी खाने की ज़रूरत है, he needs to eat healthy food. Sohan को वज़न कम करने की ज़रूरत है, Sohan needs to lose weight. Next है डेयर टू, हिम्मत करना या साहस करना, यानी किसी काम को करना या चुनौती देने वाले सेंस में डेयर टू का यूज़ किया जाता है। जैसे वह तुम्हारे सामने बोलने की हिम्मत रखता है, he dares to talk in front of you. मैं आने की हिम्मत करता हूँ, आई डेयर टू कम। तुम्हें मुझसे बात करने की हिम्मत कैसे हुई, how dare you talk to me. तुम्हें मेरे किताब को छूने की हिम्मत कैसे हुई, how dare you touch my book.